नमस्कार मित्रों, Sunita Sharma अपने फटाफट gardening चैनल में आपका स्वागत करती है। ये देखिए, आप क्या देख रहे हैं? जी, देख लीजिए अच्छी तरह से इसे हमारे साथ। जी, आप देख पा रहे हैं, यह है, अच्छी तरह से देख लेते हैं हम। आप इसे डामर ना समझ लें मित्रों, यह है हमारी राख। जी, राख है, देखिए इस प्रकार से यह कोयले की राख है। कोयले की क्या कहिए, लकड़ी की राख है। हाँ देखिए, लकड़ी से कोयला बना और कोयले से बन गई राख इस प्रकार की। तो दोस्तों, राख क्या करेगा खाक, ऐसा ना समझे आप। ये राख है बहुत ही काम की चीज़ है। देखिए इस प्रकार की राख है, आपने कितनी ही बार देखी होगी, अपने आसपास चूल्हे जो जलाते हैं उनके पास भी देखी होगी चूल्हे की राख है, लेकिन मुझे यह मिल गई है पत्तियों की राख है। जी, कुछ इस प्रकार की पत्तियों को जलाकर यह राख बनाई गई है। हाँ, सड़क के किनारे लोग तापते हैं और तापते हुए जब मैंने देखा उन्हें तो अगले दिन देखा कि ये राख है वहाँ पर पड़ी है। तो मैंने किसी सहयोगी का साथ लेकर के इसे मित्रों इकट्ठा कर लिया है। आप कहेंगे कि बहन जी का क्या दिमाग सही नहीं है जो राख को इकट्ठा कर लिया है। हाँ मित्रों, ये राख बहुत ही काम की चीज़ है और विशेष रूप से मेरे गार्डन के लिए। जी हाँ, बहुत अच्छा फर्टिलाइज़र है। यह मिट्टी को खराब होने से बचाती है। न केवल मिट्टी को खराब होने से बचाती है, बल्कि ये कहिए कि एक बहुत अच्छे उर्वरक का काम भी ये राख करती है। इसे जब मैं गमले लगाती हूँ तो कुछ मात्रा के अंदर बीच-बीच में इसे इकट्ठा करके डाल देते हैं और डाल देते हैं। इस प्रकार से एक फर्टिलाइजर का काम भी जो है यह करती है और साथ ही मिट्टी को जो है अम्लीय बनाए रखने का कार्य भी यह राख करती है। और अगर लग जाए पौधों के कोई इंसेक्ट, कोई जीव जीवाणु लग जाए जो हानिकारक हो, तो उसे भी खत्म करने का काम यह राख ही तो करती है। तो दोस्तों, ऐसे में इस राख को मैंने सोचा कि क्यों नहीं इकट्ठा कर लिया जाए और जब कोई मेरा पौधा खराब हो रहा हो तो उसके ऊपर पानी में मिक्स करके इस राख के दो चार चम्मच और स्प्रे घोल करके स्प्रे कर दिया जाए। तो मित्रों, बहुत ही काम की चीज़ है, हमें समझना चाहिए ऐसी चीज़ों को और रसायनों को छोड़ देना चाहिए। बहुगुणी है यह राख है, क्योंकि इसके अंदर होता है नाइट्रोजन, पोटाश और सल्फर आदि, जो हमारे पेड़ पौधों के लिए बहुत ही अच्छा काम करता है और मिट्टी को यह सही मात्रा में इसका पीएच कायम रखने के लिए यह राख उपयोगी है। तो इस तरह से मैंने इस राख का उपयोग समझा और अपने पेड़ पौधों के अंदर इसे काम लेने के लिए एक सहयोगी की मदद लेकर भरवा लिया।
तो दोस्तों, हम लोग न जाने कितनी ही काम की चीज़ें हमारे इर्द गिर्द एक अच्छे फर्टिलाइज़र के रूप में पड़ी होती हैं, लेकिन हम उन्हें नहीं समझ पाते। बेझिझक अपनी ही तो धरती को बचाना है। हाँ तो इसमें झिझक कैसी? आप उसे इकट्ठा कर लीजिए और आप अपनी फ़सल के अंदर या ये कहिए कि गमलों के अंदर डाल दीजिए। इससे गमले हल्के भी रहते हैं और साथ साथ में मिट्टी का पीएच लेवल बराबर बना रहता है और किसी भी प्रकार का इंसेक्ट लगने से बचाव हो जाता है। तो दोस्तों, इस प्रकार की बहुगुणी बातें ज़रूर आपको पसंद आ रही होंगी। मैं उम्मीद करती हूँ क्योंकि आप मेरे सहयोगी बन चुके हैं इन सब बातों में, क्योंकि हमें अपनी धरती को जो बचाना है और यह तभी संभव होगा जब हम नेचुरल चीज़ों से जुड़ेंगे और बिना पैसे के, बिना किसी ज़्यादा खर्च के अपनी धरती की उर्वरा शक्ति को बचाए रखेंगे। तो मित्रों, ज़रूर इस नाइट्रोजन, पोटाश और सल्फ़र से युक्त और भी कई पोषक तत्व इसके अंदर हैं राख के अंदर, तो इसका महत्व समझेंगे और अपने गमलों के अंदर इस्तेमाल करेंगे। इसी उम्मीद के साथ आपकी सुनीता।